Hi students and parents, welcome to episode 78 of CAPS. पिछले कुछ एपिसोड से हम लगातार बात कर रहे हैं Lockdown के बारे में। ऑलरेडी ज़्यादातर स्टूडेंट्स अब Online Studies पे हैबिचुअल हो गए होंगे, या मैं ये कहूँ कि रादर जैसा स्टूडेंट्स से हम कनेक्टेड हैं और जो फीडबैक मिल रहा है, कई स्टूडेंट्स अब ऑफलाइन स्टडीज़ को मिस भी कर रहे हैं, जिन्होंने ये चीज़ देखी है कि कैसे क्लासरूम के अंदर टीचर्स आपको करेक्ट करते हैं। जब आप चीज़ें सॉल्व करते हैं तो आपकी कॉपी में लिखते हुए आपकी चीज़ों को टीचर्स करेक्ट करते हैं, जो प्रैक्टिकली Online Studies में किसी भी तरह से पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। आ, ये बात मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ऑफलाइन स्टडीज़ को कभी भी Online Studies से हम कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि Online Studies के बहुत सारे ऐसे पॉजिटिव बेनिफिट्स भी हैं जो ऑफलाइन में नहीं आ सकते। आ, जैसे बहुत सारे फीडबैक्स हमें भी मिले <clears throat> कि स्टूडेंट्स Online lectures के अंदर लेक्चर को रिवाइंड करके देख सकते हैं, पॉज कर सकते हैं, डिटेल्ड नोट्स बना सकते हैं, जो कि ऑफलाइन क्लासेस में कई बार वो मिस कर जाते थे। ये डिफरेंस वही स्टूडेंट बता सकता हूँ Online Study के मैक्सिमम बेनिफिट जो कुछ सालों से ऑफलाइन स्टडीज़ पे हैबिचुअल रहा हो। हम जहाँ पे JEE और NEET की कोचिंग की बात करते हैं, so online doubt solving system हर हालत में हम ये कहें तो ऑफलाइन से बेटर रहता है। जिस तरीके से टीचर्स बच्चों की ऑनलाइन क्विजेज कंडक्ट करते हैं, उनके लाइव डाउट सॉल्व करते हैं, one to one video calls करते हैं, या लगातार टेलीग्राम और व्हाट्सएप के ऊपर स्टूडेंट से कनेक्टेड रहते हैं, वो एक अनमैच सिस्टम है जो ऑफलाइन के साथ ही कंटिन्यू हो सकता है या ऑनलाइन के साथ भी कंटिन्यू किया जाता रहा है। ऑनलाइन एनालिटिक्स बहुत होती हैं जो आपको बेनिफिट देती हैं। लेकिन आज इस एपिसोड में मैं कुछ ऐसी बातें बताने वाला हूं जो हर स्टूडेंट जो Online Study कर रहा है, क्योंकि इस वक्त Lockdown स्टेज में बहुत ज़रूरी है Online Studies को ऑर्गेनाइज करना या सिस्टमेटिक करना, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ये भी रियलाइज़ कर रहे हैं कि लगातार Online Studies करने से आइज़ पे स्ट्रेन भी आ रहा है। पहले भी मैं screentime के बारे में कह चुका हूँ, बट प्रैक्टिकली स्टूडेंट्स के लिए पॉसिबल नहीं हो पा रहा कि हम screentime को रिड्यूस कर पाएँ, क्योंकि नोट्स, बुक्स वो भी सारी स्क्रीन के ऊपर आ रही हैं। तो मैं वो तरीका बताने वाला हूं आपको जिस तरीके से आप Online screentime ज़्यादा होने के बावजूद अपनी आइज़ को और ब्रेन को रिलैक्स रख सकें। मैं यहाँ पे अपने ही मोबाइल पे सिस्टम आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से हम अपनी आइज़ को स्ट्रेन फ्री रख सकते हैं। दो चीज़ें मैंने पहले भी कही हैं। एक तो ये कि मोबाइल कोशिश करें अवॉइड करें, लैपटॉप या डेस्कटॉप को यूज़ करें, एक डिस्टेंस पे रखें ताकि आपकी आइज़ का डाइवर्जिंग फील्ड ऑफ व्यू हो और आपका फोकस मेंटेन रहे। अब बात आती है स्क्रीन की। screentime को रिड्यूस करना हम डिस्कस कर चुके हैं, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं हो पा रहा। नोट्स भी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के ऑनलाइन आ रहे हैं, जो स्टूडेंट यूट्यूब पे पढ़ाई कर रहे हैं वो पीडीएफ भी डाउनलोड करते हैं तो पीडीएफ भी ऑनलाइन है, क्योंकि प्रिंटर हर किसी के पास नहीं है। जिनके पास प्रिंटर हैं वो आराम से प्रिंट करके पेपर यूज़ करें, क्योंकि पेपर के ऊपर आपकी आईज़ और ब्रेन को स्ट्रेन नहीं होता है, कंफर्टेबली आप मैनेज कर पाते हैं।
लेकिन मोबाइल और डेस्कटॉप की अगर बात करें तो लंबे टाइम तक अगर डेली छः से आठ घंटे आप screentime ले रहे हैं तो आइज़ धीरे धीरे स्ट्रेन होती हैं। प्रैक्टिकली बहुत सारी चीज़ें पॉसिबल हैं। एंटी ग्लेयर स्क्रीन्स अवेलेबल होती हैं जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स लंबे टाइम तक यूज़ करते हैं, वो लगाते हैं। आप भी अगर अवेलेबल हो कर सकते हैं, लेकिन एक दूसरा सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ। बहुत क्लियर कट और स्ट्रेट फॉरवर्ड सॉल्यूशन है ये बटर पेपर। बटर पेपर आपको घर में मिल जाएगा या आपको किसी भी नियर बाई शॉप से मिल जाएगा। दो तरह के बटर पेपर आते हैं, एक थोड़ा थिक आता है, एक पतला आता है, तो पतला वाला आप यूज़ करें। बटर पेपर को अगर आप अपनी लैपटॉप या डेस्कटॉप स्क्रीन पे बिल्कुल चिपका के सेलो टेप से लगा देंगे तो आप खुद रियलाइज़ करेंगे कि विजिबिलिटी में मेजर कोई बड़ा फ़र्क नहीं आ रहा है। थोड़ी अगर आपको कम लगती है तो मॉनिटर की ब्राइटनेस आप इंक्रीज़ कर सकते हैं, बिल्कुल क्लियर स्क्रीन विजिबिलिटी रहेगी और आपकी जो स्क्रीन है वो अमेजन किंडल जैसी हो जाएगी जो ऑलमोस्ट ज़ीरो आई स्ट्रेन के ऊपर रहता है और it will just look like a paper readability. So videos में भी बहुत बड़ा इफेक्ट नहीं आएगा और जब आप पीडीएफ रीड करते हैं या प्रिंटेड कंटेंट को रीड करते हैं तो almost it will look like a paper kind of readability. So I strongly suggest कि अपने लैपटॉप डेस्कटॉप पे बटर पेपर को सेलो टेप से स्टिक कर दीजिए। इस तरीके से थोड़ा सा फाइनली करना पड़ेगा ताकि प्रॉब्लम ना आए। सेम मोबाइल पे भी अगर मैं बात करूँ तो मैंने यहाँ पे एक पीडीएफ ओपन कर रखी है, एक्सरसाइज शीट है जो हम allen में स्टूडेंट्स को अपने डिजिटल क्लासरूम के साथ जो डाउनलोड सेक्शन है उसमें देते हैं। तो इस एक्सरसाइज शीट को अगर आप मोबाइल पे देखते हैं तो radiation और स्क्रीन पे आई स्ट्रेन की प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन अगर मैं इस मोबाइल के साइज़ का बटर पेपर कट कर दूं तो ये स्क्रीन जो यहाँ दिखाई देगी वो स्क्रीन पे विजिबिलिटी एक पेपर जैसी होती है और यहाँ पे बटर पेपर से आपका जो पिंच है वो भी काम करता है, आप बड़ा छोटा इमेज को कर सकते हैं, देख सकते हैं। सो, मैं ये सजेस्ट करूँगा जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक कोई anti glare solution find out नहीं किया है या Lockdown की वजह से नहीं मिल पा रही हैं चीज़ें, और जो स्टूडेंट इवन ऑफलाइन प्रेफर कर रहे हैं, क्योंकि हम प्रैक्टिकल बात करें तो अभी भी बहुत सारे स्टूडेंट ऑनलाइन को प्रेफर नहीं करते, ऑफलाइन को करते हैं। मैं किसी को कोई कमेंट नहीं कर रहा हूँ। कई स्टूडेंट्स हमारे कमेंट बॉक्स में ये लिख देते हैं कि हम ऑफलाइन को प्रमोट करते हैं, ऑनलाइन के अगेंस्ट है। प्रैक्टिकली माय डियर स्टूडेंट्स ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको बता रहा हूँ कि हम ये चाहते हैं जो भी स्टूडेंट मेहनत कर सकता है, मेहनत करना चाहता है, वो मेहनत करे और अपने मुकाम को हासिल करे। allen एक एंटिटी है जो स्टूडेंट्स को एक सिस्टमेटिक ऑर्गेनाइज preparation में सपोर्ट करती है।
आप allen में हैं या नहीं हैं, हमारा एक ही एम है कि allen के स्टूडेंट पढ़ें, मेहनत करें। बहुत सारे रिसोर्सेज हैं और सारे रिसोर्सेज, सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट बहुत अच्छे हैं। कभी भी किसी एपिसोड में, दिस इज सेवेंटी एट्थ एपिसोड, मैंने ऐसा नहीं बोला है कि कोई भी सिस्टम या कोई भी ऑनलाइन ऑफलाइन कंपैरिजन पार्ट या कोई सिस्टम ख़राब है। ऐसा सिस्टम जो आपको एकेडमिकली बूस्ट करने में हेल्प कर सकता है, चाहे ये कैप्स हों, क्योंकि कैप्स का पर्पज़ स्टूडेंट्स को एम्पावर करना है, तरीके बताना है जिन तरीकों से आप आगे बढ़ सकते हैं। ऐसे बहुत सारे चैनल्स हैं, बहुत सारे एकेडमिक नॉन एकेडमिक सिस्टम है जो आपकी पढ़ाई में हेल्प करते हैं। आप सब चैनल्स को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बस टाइम का ध्यान रखिए कि आपके पास टाइम लिमिटेड है। और कई बार मैंने बोला है time once gone is gone forever. Right now I would like to conclude with this small tool which I have given you कि आपका स्क्रीन टाइम कहीं ना कहीं आपकी ब्रेन और आपकी मेमोरी पे इफेक्ट डालेगा। उसको बचने के लिए जो तरीका मैंने आपको बताया ये आपको एकदम से आई स्ट्रेन को रिड्यूस करेगा। आप अपनी मोबाइल स्क्रीन या अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप को आइसोलेटेड रखिए। पहले भी एपिसोड्स में मैं बता चुका हूं कि जैसे जैसे साइबर एक्टिविटीज़ बढ़ती जा रही हैं वैसे वैसे साइबर क्राइम भी बढ़ता जा रहा है। हमारे सिस्टम और ज़्यादा वल्नरेबल होते जा रहे हैं और ये इजी होता जा रहा है कि लाइव स्ट्रीमिंग अगर आप देख रहे हैं और अनसिक्योर्ड सिस्टम है, सिक्योर अनसिक्योर भी शायद हम प्रॉपरली जज नहीं कर पाएंगे, उसके अंदर हैकिंग अटेम्प्ट हो सकते हैं। बहुत हाईली सिक्योर्ड सिस्टम में भी हैकिंग अटेम्प्ट चल रहे हैं, आप लोग देख रहे होंगे। लेकिन इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे लिए कि जिस डिवाइस को आप एकेडमिक्स के लिए यूज़ करें उस डिवाइस में कोई भी सिक्योर या कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोटेक्ट करके ना रखें। This will be harmful for you. So जो स्टूडेंट्स अपनी devices यूज़ कर रहे हैं, धीरे धीरे आपको devices पे जाना ही पड़ेगा। नॉर्मल टैब्स भी आज की डेट में तीन चार हज़ार की रेंज में आ जाते हैं। उन टैब्स को यूज़ करें जिनका screen size minimum seven to nine inches का हो, रेदर देन यूजिंग मोबाइल, क्योंकि सेवन इंच से कम साइज़ की स्क्रीन आपकी आइज़ पे इम्पैक्ट डालती है। बाकी it's all up to you, distance बढ़ा के भी करने का सॉल्यूशन मैं दे चुका हूँ, लेकिन इस बटर पेपर को जो कि हार्डली दो रुपये का आता है, ये आपकी अपनी आइज़ के स्ट्रेन को बहुत ज़बरदस्त लेवल पे कम करेगा। कई घंटों तक इसका हमने यूज़ करके देखा, मैंने खुद यूटिलाइज़ किया, उसके बाद मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। एक पतला बटर पेपर आपके स्क्रीन को पेपर फॉर्म में, जैसे कि किंडल की स्क्रीन होती है, उस फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। सो आई स्ट्रांगली विश कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट इस फॉर्मेट को अब इंडिया में यूज़ करेंगे और इस सिस्टम का बेनिफिट मैक्सिमम स्टूडेंट्स ले पाएंगे, क्योंकि भले ही कोई ऑफलाइन प्रेफर करता हो, इस वक्त आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपको ऑनलाइन ही अपना टाइम यूज़ करना है। इसलिए बहुत ज़रूरी है सिस्टम के साथ चलें और किसी भी लेवल पे अपने आप को डाउन ना होने दें। सेल्फ मोटिवेशन इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। हम आगे कंटिन्यू करते रहेंगे चीज़ों को। इस एपिसोड को मैं कंक्लूड करूंगा with this tool. Wish you all the best.